दोस्तों, आप लोगों ने अपने चारों ओर एक्सीडेंट होते तो ज़रूर देखा होगा या किसी से सुना ज़रूर होगा, लेकिन आज हम लोग जो बात करने जा रहे हैं ऐसे एक्सीडेंट के बारे में जो कि हम लोग सिर्फ न्यूज़ में ही देखते हैं। जी हाँ, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं एरोप्लेन के एक्सीडेंट के बारे में जो कि बहुत ही दर्दनाक था। इसमें से कुछ तो अनजाने में हुई, पर कुछ लोगों की गलतियों के कारण हुए। तो चलिए आप लोगों को बिना पकाए हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag.
पच्चीस मई उन्नीस सौ उन्नासी में अमेरिका के इलिनॉय में विमान हादसा हुआ था। अमेरिकन एयरलाइंस की फ्लाइट एक सौ इक्यानवे शिकागो से उड़ान भरने के कुछ ही मिनटों बाद दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इस विमान में दो सौ अंठावन यात्री, तेरह क्रू मेंबर्स थे। उन सभी के साथ जमीन पर भी दो लोगों की मौत हो गई थी। कुल दो सौ तिहत्तर लोग मारे गए थे। मरने वालों की संख्या के अनुसार यह हादसा दुनिया का सबसे बड़े विमान हादसों में दसवें स्थान पर है। बात है उन्नीस फरवरी 2003 की। ईरान के कैमरेन के पास पहाड़ी इलाके में विमान हादसा हुआ था। इस विमान में ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के जवान सवार थे। हादसे में सभी 275 लोगों की जान चली गई थी। बात है 3 जुलाई 1988 की। हरमुज जलमग्न में ईरान एयर का विमान हादसे का शिकार हुआ था। उसे अमेरिकी नौसेना ने मार गिराया था। विमान में सवार सभी 290 लोग मारे गए थे। अमेरिका ने कहा था कि नौसेना ने उस विमान को गलती से लड़ाकू विमान समझ लिया था। वह विमान तेहरान से दुबई जा रहा था, लेकिन निश्चित मार्ग पर नहीं था। इसी गलती के कारण अमेरिकी नौसेना ने उसे मार गिराया था। बात है 17 जुलाई 2014 की। यूक्रेन के दोनेत्स्क क्षेत्र में मलेशिया एयरलाइंस के विमान को मार गिराया गया था। विमान एम्स्टर्डम से कुआलालंपुर जा रहा था। दो सौ तिरासी लोग मारे गए थे। एक साल बाद 2015 में डच सेफ्टी बोर्ड ने इस हादसे की खुलासे की, जिसमें बताया गया कि विमान को रूस समर्थक विद्रोहियों ने बक मिसाइल से हमला कर गिरा दिया था। बात है 19 अगस्त 1980 की। सऊदी अरब की राजधानी रियाद से सऊदीया एयरलाइंस के विमान एक ने उड़ान भरी। इसके कुछ समय बाद ही विमान में आग लग गई। इस हादसे में सभी दो सौ सतासी यात्रियों समेत कुल 301 लोगों की मौत हो गई। ये विमान हादसा बहुत ही दर्दनाक था। 23 जून 1985 को एयर इंडिया के इतिहास में दर्दनाक दिन था, जब आयरलैंड से गुजरते हुए आसमान में ही उसके एक विमान को बम से उड़ा दिया गया था। विमान में सवार सभी तीन सौ उनतीस लोगों की जान चली गई थी। बाद में जब इसकी जांच हुई तो हादसे के लिए अलगाववादी संगठन बब्बर खालसा के सदस्यों को जिम्मेदार बताया गया। बात है 3 मार्च 1974 की। पेरिस के पास के जंगल में टर्किश एयरलाइंस का एक विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया। इस पर सवार यात्रियों व चालक दल के सदस्यों को मिलाकर सभी 346 लोग मारे गए।
12 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे, हरियाणा के चरखी दादरी के आसमान से गुजरते हुए सऊदी अरब और कजाखस्तान के विमान आपस में टकरा गए। इस भयंकर हादसे में तीन सौ उनचास लोगों की जान चली गई थी। 12 अगस्त उन्नीस सौ पचासी, जापान की राजधानी टोक्यो से करीब 100 किलोमीटर दूरी पर जापान एयरलाइंस का एक विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। इस हादसे में कुल 520 लोग मारे गए। 27 मार्च 1977, दुनिया के इतिहास में सबसे बड़ा विमान हादसा, जिसमें पाँच सौ तिरासी लोगों की जान चली गई थी। ये हादसा तब हुआ जब स्पेन के द्वीप टेनेरिफ के हवाई अड्डे पर दो विमान रनवे पर एक दूसरे से टकरा गए। ये दो बोइंग सात सौ सैंतालीस की टक्कर थी।